नमस्कार, आप लोग देख रहे हैं JK TIMES और इस वक्त मैं मौजूद हूं अखनूर चंद्रभागा नदी के तट पर। तो इस जगह की बात करें तो ये धार्मिक और ऐतिहासिक लिहाज से बेहद अहम और आवश्यक है। बार बार चंद्रभागा के इस तट को धार्मिक पर्यटन स्थल बनाने पर जोर दिया जाता है, क्योंकि महाराजा गुलाब सिंह के राज तिलक की बात करें या प्राचीन जियापोता मंदिर और मेरे पीछे दिख रहे पुली वाले मंदिर की बात करें तो ये तमाम ऐतिहासिक और धार्मिक ज़रूरी धरोहर इसी स्थान पर मौजूद हैं। कोशिश तो बार बार की जा रही है कि इस स्थान को धार्मिक पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाए, लेकिन लगातार आपको कई न्यूज़ चैनलों और अखबारों के माध्यम से हम बार बार ये चीज़ दिखाते रहे हैं कि किस तरह से अखनूर म्युनिसिपल कमेटी द्वारा इस मंदिर मार्ग पर लगातार ये कचरा यूं ही बिखेरा जाता है। कई बार इसको लेकर आवाज़ उठाई गई, कई संगठनों ने भी इसको लेकर समय समय पर अपना विरोध दर्ज करवाया, लेकिन किसी अधिकारी पर इसको लेकर कानों पर जूं तक नहीं रेंगी। कुर्सियों पर अफसर तो ज़रूर बदले, लेकिन इस जगह की स्थिति ज्यों की त्यों बनी रही। इस जगह की साफ सफाई नहीं हो पाई और इस डंपिंग यार्ड को यहाँ से स्थानांतरित नहीं किया गया। इस सब के ऊपर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं समाज सेवक हैं सुशील शर्मा जी। इनसे सीधी बातचीत करेंगे और पूछेंगे। सुशील जी, बात करें, चंद्रभागा के इस तट को बेहद इम्पोर्टेंट माना गया है। हम कोशिश कर रहे हैं कि इसको धार्मिक पर्यटन स्थल बनाया जाए। यहाँ पवित्र जियापोता मंदिर है, महाराजा गुलाब सिंह का राज तिलक हुआ है, उसका बहुत बड़ा मेला यहाँ लगता है, बैसाखी का मेला यहाँ लगता है, पीछे हमारे पुली वाला पवित्र प्राचीन मंदिर है। तो उस मार्ग पर इस तरह की गंदगी, क्या संदेश समझते हैं आप? किस तरह का एक बुरा संदेश जाता होगा जो पर्यटक दूर से हमारे इस चंद्रभागा के तट को देखने आते हैं?
नमस्कार अतुल जी। देखिए, आपकी बात का मैं समर्थन 101% करता हूं, क्योंकि पिछले काफ़ी देर से हमने इस आवाज़ को पहले भी बहुत बार उठाया है और बड़े अफसोस की बात है कि जहां की म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ये कहती है कि यहाँ से डंपिंग यार्ड हमने उठा लिया है, मगर ये डंपिंग यार्ड उठाने के बावजूद ये कचरा कहाँ से आ रहा है? वो कहते हैं कि लोगों ने डाला हुआ है। लोगों ने क्यों डाला है? अगर डंपिंग यार्ड आपने उठा लिया तो लोगों ने क्यों डाला हुआ है? आपकी गाड़ी जहाँ लगी हुई है, खराब गाड़ियाँ जहाँ लगी हुई हैं, एक तरफ ट्रैक्टर लगा हुआ, तो लोग तो यहीं भी डालेंगे ना। उठाना किसका काम है?
आप जो ऑटो गली गली घुमाते हैं उनको दो ऑटो लगाएं जहाँ से गंदगी उठाएं। एक तरफ हमारा जियोपोता घाट है, जो प्राचीन जियोपोता घाट, जहाँ गुलाब सिंह महाराज जी को राज तिलक हुआ था। ऊपर से हमारा किले वाला काली माँ का मंदिर है, उधर पीछे पुली वाला मंदिर है। और ये हम तो कह रहे हैं कि पर्यटन स्थल बन रहा है, टूरिज्म डिपार्टमेंट के नक्शे में है ये, और हम धार्मिक स्थल बनाना चाहते हैं इसको। मगर अफसोस यही इसी बात का है कि मैं ज़्यादा कुछ ना कहते हुए आपके चैनल के माध्यम से यही कहूँगा कि जो बीडीओ मान रहे हैं कि जहाँ इंचार्ज हैं ईओ, कम से कम वो भी ध्यान दें कि आए दिन यहाँ धार्मिक मेले होते रहते हैं। अभी होली चलेगी तो होली पे लोग आएंगे जहाँ, ये क्या देखेंगे गंदगी। उसके बाद नवरात्रे आ जाएंगे, यानी कि 12 महीने जहाँ पर्यटक आता रहता है। मगर
मैं मैं भी दर्शकों को ये चीज़ बताना चाहूँगा कि इस मसले को जब हमने कंसर्निंग यहाँ के इंचार्ज ईओ हैं उनके साथ उठाया था, तो उनके कर्मचारियों ने उनको ये जवाब दिया कि सर, हम सुबह केवल कुछ समय के लिए यहाँ पे इस कचरे को गिराते हैं, उसके बाद हम इसको उठा लेते हैं। तो ईओ साहब की जानकारी के लिए मैं बता दूं, इस वक्त समय जो है वो लगभग दोपहर के 1:30 बज चुके हैं और अभी तक ये सारा का सारा कचरा यहाँ पर पड़ा है। और आप खुद भलीभांति जानते हैं कि अक्सर मंदिर या धार्मिक जगह पर जाने वाले लोग सुबह के समय जाते हैं। तमाम सारे जो है हमारे श्रद्धालु अखनूर से या कई बार तो काफ़ी दूर दूर से अमावस्या पूर्णमासी के रोज़ को यहाँ पर आते हैं। गंदी बदबू से उनका स्वागत होता है, इस कचरे से उनका स्वागत होता है। सुशील जी, क्या लगता है क्यों आखिर कार्रवाई नहीं हो रही? कई चेहरे बदल गए उस कुर्सी पर, लेकिन इस जगह को साफ नहीं किया गया। म्युनिसिपैलिटी कहती है कि हमारे पास डंप करने के लिए कोई जगह नहीं है। वो म्युनिसिपैलिटी जिसको पूरे अखनूर का रेवेन्यू आता है, ऐसा कैसे हो सकता है कि उनके पास कोई स्थान ही ना बने जिसको लेकर ये कहीं इस कचरे को डंप कर सके?
देखिए, मुझे हंसी आती है आपके सवाल पे कि 5 साल हमारे कारपोरेटर रहे हैं अखनूर के, 13 कारपोरेटर, वो 13 ही रूलिंग पार्टी के थे। और जितनी बार भी बात हुई, हमने फलां जगह जगह ले रखी है डंपिंग स्टेशन के लिए, फलां जगह जगह ले रखी है, मगर बना कहाँ? सिर्फ कागजों में, कागजों में बना है ना, ग्राउंड पे दिख रहा है आपको? अगर दिखता है तो बताइए मुझे। लास्ट ईयर की बात है, 5-6 महीने हुए हैं, जहाँ डंपिंग यार्ड था तो एक गौ, गौ माता की डेड बॉडी उन्होंने डंपिंग यार्ड में घुसा दी थी। जब हम गए डंपिंग, जहाँ वो दरिया के किनारे फेंकते हैं, तो वहाँ गौ माता को कूड़े के ढेर में दबा रखा है। आप जैसे चैनल वालों ने आवाज़ उठाई तो उसको हमने दफन किया, तब वो लंपी की बीमारी चली। क्या ऐसे बेहुदा हरकतें वो पिछले टाइम के जो 13 वार्ड मेंबर जहाँ रह गए हैं वो कर गए हैं, तो क्या ये म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के मुलाजिम जो हैं ये भी उसी रास्ते पे चल रहे हैं क्या? कि ना तो डंपिंग स्टेशन है और ना ये कचरा उठाया जा रहा है। ऊपर से कहते हैं जहाँ से हमने डंपिंग स्टेशन उठा लिया है, वो कागजों में उठा लिया है, मगर यहाँ पे देख लीजिए आप, जो गंदगी पड़ी हुई है, बदबू ही बदबू है। हम जहाँ खड़े होकर बाहर दे रहे हैं, बदबू ही बदबू आ रही है।
बिल्कुल, तो इस खबर के माध्यम से मैं हमारे जिला उपायुक्त सचिन कुमार वैश्य जी, जो अपने सख्त कदमों के लिए जाने जाते हैं, एसडीएम अखनूर और ईओ अखनूर से ये एक बार फिर गुहार लगाता हूं कि कम से कम इस जगह की महत्व को समझें, इस स्थान के महत्व को समझें। एक तरफ जहां पर सभी लोग मिलजुल कर ये प्रयास कर रहे हैं कि चंद्रभागा नदी के इस तट को धार्मिक पर्यटन स्थल के रूप में बदला जाए, वहां पर इस तरह के दृश्य कितने भद्दे, कितने बुरे लगते हैं। उम्मीद है इस खबर को देखकर थोड़ा सा ज़रूर आपको एहसास होगा और उम्मीद करते हैं जल्द इस डंपिंग स्टेशन को एमसी अखनूर यहाँ से ज़रूर स्थानांतरित करे, क्योंकि जहाँ लोग कचरा डालते हैं वहाँ हम जुर्माना ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन जहाँ पर खुद अगर म्युनिसिपल कमेटी इस तरह का कचरा डंप करे तो उनके लिए क्या फ़ाइन होना चाहिए, ये हमारे दर्शक ज़रूर इस खबर के नीचे कमेंट करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।